हलो फ्रेंड्स वेलकम टो एप्टेविज और आज हम लोग आपके साथ इंडियन पॉलिटी सीरीज का ही अगला टॉपिक यूनियन टेरिटरी यूपी एससी और फाइनांस कमिशन जो है वो लेके आए हैं तो चलिए आज की टॉपिक को शुरू करते हैं देखें अगर हम सब्सक्राइब बात आती है कि हमारे पास एक तो स्टेट रहती है और एक यूटी रहती है तो स्टेट और यूटी का में डिफरेंस क्या है देखिए जब हम लोगों ने जब भारत अजाद हुआ था तो उसके बाद सबसे बड़ा मुद्दा ये था कि अगर हम लोग states बना रहे हैं तो किस basis के उपर हम states को बनाएं तो उसके लिए कुछ अलग-लग type के commission आये थे जो सबसे पहले commission आया था वो आया था S के अधार commission और इसने कहा था कि language के अधार के उपर जो है वो states बना दी जाएं उसके बाद जो commission आया that is JVP जाहरलाल नहरू, वल्लब भाई पटेल, पीता भाई सितरा मेया ये commission आया उसके वाद जो अगला commission आया that is फैजल अली commission ये तीनों commission जो थे वो भाईशा के अधार के उपर इन्होंने हमारी क्या बना दी, state बना दी